खबरों में आगे बढ़ेंगे। वाराणसी की जिला अदालत में ज्ञानवापी मामले की सुनवाई अब तीसरे दिन गुरुवार को भी जारी रहेगी। इसके साथ ही बुधवार को हिंदू पक्ष ने दलीलें रखी हैं। मुकदमे के आधार को लेकर मुस्लिम पक्ष की आपत्ति के बाद हिंदू पक्ष ने अपनी दलीलें दी हैं। वहीं हिंदू पक्ष ने मंदिर की जमीन को विशेश्वर की जमीन बताई है और इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट हवाले से मुद्दे रखे गए हैं और जिसमें लिखा गया था कि काशी विश्वनाथ मंदिर दो बार तोड़ा गया था। हिंदू पक्ष ने सभी वेद पुराण शास्त्रों का उल्लेख करते हुए पक्ष रखा। वहीं बुधवार का पूरा दिन हिंदू पक्ष की दलीलों के नाम रहा है। वहीं गुरुवार को भी इस मामले की सुनवाई जारी रहेगी। तो आज फिर सुनवाई हुई है, हिंदू पक्ष ने अपनी दलीलें रखी हैं। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता निशांत चतुर्वेदी हमारे साथ सीधा लाइव जुड़ गए हैं। निशांत, ज्ञानवापी मामले को लेकर आज फिर सुनवाई हुई है, क्या कुछ आज का अपडेट है आपके पास?
सत्यम देखिए, अगर आज के ज्ञानवापी मामले की बात कर लें तो जिला अदालत में इसकी सुनवाई चल रही है। कल तक हमने देखा कि मुस्लिम पक्ष ने इक्यावन पॉइंट इक्यावन बिंदुओं पर अपनी बातों को रखा है और उन्हीं दलीलों के बाद, यानी उनकी जो आपत्ति है कि वो इस मुकदमे का आधार मानते ही नहीं, वो मानते ही नहीं है कि कहीं न कहीं से भी यह मुकदमा चलने योग्य है और इसी को लेकर उन्होंने आपत्ति दाखिल की है और उसी काशी ज्ञानवापी मामले को लेकर सुनवाई चल रही है।
जी। हम्म।
और आज हिंदू पक्ष की तरफ से हरिशंकर जैन, विष्णु शंकर जैन ने बहुत ही अलग अंदाज में, एक अलग अंदाज में अपनी बातों को वहां पर न्यायालय में रखा है। हर शास्त्र पुराण वेद का उसमें जिक्र किया है कि काशी क्यों प्राचीन नगरी है, क्या इतिहास है उस परिसर का, काशी विश्वनाथ परिसर का, और सारे मुस्लिम पक्षों की दलीलों को उनका जवाब दिया है। और ये खबरें जी
जी जी बोलिए बोलिए निशांत।
और इसके बा, इसके बाद ये खबरें आ रही हैं कि जो बीते दो दिनों से ये सुनवाई चल रही थी कल भी जारी रहेगी। यानी सत्यम, आप ये समझिए कि बड़े गंभीरता के साथ न्यायालय दोनों पक्षों की बातों को सुन रहा है, चाहे हिंदू पक्ष हो या मुस्लिम पक्ष हो। उसने पहले इस वाद में, इस मामले में मुस्लिम पक्ष को समय दिया, मुस्लिम पक्ष ने भी काफी विस्तार पूर्वक अपनी बातों को रखा। अभयनाथ यादव जी उनके अधिवक्ता हैं। उसके बाद यहां पर आज हरिशंकर जैन की मौजूदगी थी, विष्णु शंकर जैन की मौजूदगी थी। इन दोनों जो सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठ अधिवक्ता, उनके अलावा वाराणसी के भी सुधीर कुमार त्रिपाठी, सुभाष चंदन चतुर्वेदी, वो तमाम वादी अधिवक्ता मौजूद रहे और गहमा गहमी के बीच में न्यायालय में वाद वाद अपनी बातों को रखा गया, दलीलों को रखा गया। अब कल की तारीख पर नजर रहेगी कि क्या कुछ आगे सुनवाई में होता है। सत्यम
निशांत, इसमें एक चीज और सामने निकल कर आई है, ये कहा गया है कि काशी विश्वनाथ मंदिर को दो बार तोड़ा गया था।
देखिए सत्यम, अगर हम काशी के इतिहास पर जाएं तो ये विश्व की प्राचीन नगरी है।
जी।
इतिहासकारों की बात कर लें या फिर प्रसिद्ध लेखकों की बात कर लें तो उन्होंने कह दिया है कि वाराणसी इतिहास से भी पुराना शहर है। अब हम कुछ पंक्तियों पर आपको नजर यहां पर डालना चाहेंगे कि देखिए, अगर काशी विश्वनाथ मंदिर परिसर की बात कर ली जाए तो सच में इसका इतिहास बहुत पुराना है और 11वीं सदी, 12वीं सदी, 14वीं सदी, 16वीं सदी, सोलह सौ उनहत्तर में औरंगजेब द्वारा इसे तोड़ा गया, कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा 11वीं सदी से 12वीं सदी में इसे क्षतिग्रस्त किया गया। इसके कई प्रमाण हैं, इतिहास में इसके कई तथ्य हैं और इन्हीं तथ्यों को बड़े मजबूती के साथ हिंदू पक्ष रख रहा है। और जब कोर्ट कमीशन की कार्रवाई हुई तो उस दौरान भी आप देख रहे होंगे कि दीवारों पर कई कलाकृतियां मिल रही हैं, चाहे स्वास्तिक हो।
उसी चीज का मैं अभी जिक्र करने वाला था निशांत आपसे कि जब वीडियोग्राफी हुई थी तो तमाम सबूत यहां पर मिले, कलाकृतियां मिली हैं, डमरू के निशान मिले हैं, त्रिशूल के निशान मिले हैं, अंदर शिवलिंग की एक आकृति देखी गई है जिसको हिंदू पक्ष यहां पर शिवलिंग बता रहा है, लेकिन मुस्लिम पक्ष जो है वो इसे फुवारा बता रहा है।
बिल्कुल आ, बिल्कुल इसी को लेकर सारा विवाद है। और विवाद देखिए, मुस्लिम पक्ष 1991 एक्ट की बातों को रखकर आधार मानकर पूरे मुकदमे को ही खारिज करा रहा है और उनकी ही आपत्तियों पर हिंदू पक्ष यानी कि जो अधिवक्ता हरिशंकर जैन, विष्णु शंकर जैन है, जो इस समय पूरे देश में चर्चा का विषय बने हुए हैं, उनकी बातों को यहां पर बड़ी मजबूती के साथ रख रहे हैं, जिनमें उन्होंने शास्त्र का जिक्र किया, वेद का, पुराण का, काशी खंड और काशी विश्वनाथ का क्या महत्व है, इन बातों का उन्होंने बड़ी मजबूती के साथ, दमखम के साथ अपनी बातें रखा।
बिल्कुल।
लेकिन मुस्लिम पक्ष यानी कि जो प्रतिवादी अधिवक्ता हैं, जिनका अभय नाथ यादव नाम है, और भी जो अन्य अधिवक्ता उनकी बातें हैं कि कहीं से भी यह मुकदमा चलने योग्य नहीं है, पूरे पूरे तरीके से 1991 एक्ट का ये वायलेशन है और इन्हीं आधारों पर मामले में सुनवाई चल रही है। और बिल्कुल
देखिए निशांत, एक चीज और, जिस तरीके से आप 1991 एक्ट की बात भी कर रहे हैं और मुस्लिम पक्ष इसी का हवाला देता है कोर्ट में हर बार ये देखा जाता है, लेकिन इसके तहत हम जांच प्रक्रिया तो करवा सकते हैं ना अंदर की।
बिल्कुल बिल्कुल सत्यम सही कहा कि देखिए, न्यायालय विधि का ज्ञाता है और विधि को सारी चीजों को क्रियान्वित कराने की भी जिम्मेदारी न्यायालय के कंधों पर होती है।
बिल्कुल।
मुझे नहीं लगता है कि वरिष्ठ से वरिष्ठ अधिवक्ता भी होंगे तो जो न्यायालय का आदेश होगा उनकी बातें न्यायालय के आदेश से ऊपर होगी। सर्वोच्च न्यायालय की टिप्पणी हो या फिर हाई कोर्ट की टिप्पणी हो, सारी बातें स्पष्ट है। और 1991 एक्ट को भी चैलेंज किया गया है, जो आज जैसा कि उन्होंने अपनी बातों में कहा है विष्णु शंकर जैन ने कि हम उन्हीं एक्ट का जवाब दिए हैं काशी विश्वनाथ 1993 वाले एक्ट में इन मुद्दों पर, क्योंकि एक विशेष प्रावधान है इसमें। तो आप सोचिए कि हर दलीलें यहां पर तैयार हैं और दलीलों की यहां पर बाढ़ चल रही है काशी के ज्ञान ज्ञानवापी मामले को लेकर न्यायालय में। और कल की तारीख तय की गई है, तमाम साक्ष्य सामने हैं, कोर्ट कमीशन की कार्रवाई पूरी हो चुकी है, रिपोर्ट भी पेश की जा चुकी है। अब पूरा देश टकटकी लगाए हुए है कि क्या कुछ इस मामले में आदेश आएगा, क्या कुछ इस मामले का मोड़ होगा। और कहीं ना कहीं लोग अब इसको अयोध्या मामले से भी जोड़कर देख रहे हैं कि जिस तरीके से अयोध्या का फैसला आया था उसी तरह से कहीं ना कहीं काशी का भी मामला सुर्खियों में बना हुआ है।
निशांत, हम आपको थोड़ा रोकेंगे, यहाँ पर हमारे पास वादी पक्ष कुछ कह रहा है, वो हम आपको सुनवाते हैं। इसके बाद निशांत आपके पास चलते हैं।
जो काशी विश्वनाथ एक्ट है उसमें जो टेम्पल की परिधि, मंदिर की परिधि डिफाइन की गई है सेक्शन चार सब क्लॉज नौ को, उसको हमने विस्तृत रूप से कोर्ट के सामने रखा। और जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया था जस्टिस रामास्वामी का 1997 चार एससीसी पेज 606, जिसमें लिखा गया है कि यहाँ दो बार मंदिर तोड़ा गया, वो सारे प्रूफ स्वयंभू ज्योतिर्लिंग क्या होता है, काशी को लेके हमारी क्या आस्था है, क्या महत्व है, वो सारी बातें आज हम लोगों ने विस्तृत रूप से कोर्ट के सामने रखी हैं। मामले की सुनवाई कल दोबारा से हिंदू पक्ष की बहस कंटिन्यू रहेगी और कल दो बजे दोबारा हरिशंकर जैन साहब और हम सारे लोग इस मामले में आगे बहस करेंगे।
पुराने शताब्दियों का भी जिक्र किया गया है।
जी, सारे शता सारे
सारे शास्त्र का जिक्र किया जा रहा है।
सब सारे तमाम तमाम आर्डर सुप्रीम कोर्ट का आर्डर भी।
शास्त्रों का, सारे वेदों का, सारे पुराणों का, सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स का, हिंदू शास्त्रिक लॉ का, आइडल क्या होता है, इमेज क्या होती है, स्वयंभू देवता क्या होते हैं, काशी का क्या महत्व है हिंदुओं के लिए, ये सारी बातें कोर्ट के सामने हमने रखी।
तो ये हम मान सकते हैं कि आज कोर्ट में जो शुरू से हिंदू लॉ है वो पूरी तरीके से
जी, आज हिंदू पर्सनल लॉ के ऊपर
हाँ हाँ पूरी
बिल्कुल।
आज कोर्ट में विस्तृत रूप से हमने अपने सबमिशन रखे।
मजबूती के साथ रखी है।
आदि विश्वेश्वर के महत्व को भी हम लोगों ने बताया है।
देखिए, मुस्लिम पक्ष द्वारा मुझे लेके एप्लीकेशन डाला
आदि
वो एप्लीकेशन जो डाला गया है कल राखी सिंह डाली थी वही एप्लीकेशन डाला है।
गया है और वो एप्लीकेशन कोर्ट ने कहा जो राखी सिंह ने डाला है वही मुस्लिम पक्ष ने डाला है। तो ये एक बहुत बड़ा षड्यंत्र है, बहुत
क्या वो खारिज कर दिया गया है?
उस
अभी
नहीं, कोर्ट ने
पर कोई
उस पर आपत्ति मांगा
अभी कोई
विचार कोर्ट ने नहीं
गया है।
आपत्ति मांगा है,
किया, उस पर
जो
कोर्ट ने उस पर रखा है।
कहीं कोई विचार नहीं किया अभी।
एप्लीकेशन राखी सिंह के द्वारा डाला गया था वादी नंबर एक के द्वारा, सेम वही एप्लीकेशन प्रतिवादी संख्या चार अंजुमन इंतजामिया की ओर से आज डाला गया है। उसमें माननीय न्यायालय द्वारा ने आपत्ति मांगा है, जबकि विष्णु शंकर जैन ने आज भी बहस न्यायालय में किया है।
और एनओसी
विष्णु जी, आप ये आप
कोर्ट ने उस पर कोई
और जो
कह रहे हैं कि साजिश है, किसकी ओर इशारा है आपका इस
संज्ञान नहीं लिया है।
ये देखिए बहुत बड़ी साजिश है, मुस्लिम
साजिश?
अरे भाई तो सेम एप्लीकेशन है तो क्या है,
पक्ष द्वारा साजिश है। आप देख लीजिए ना, जो मुस्लिम पक्ष ने एप्लीकेशन दी है वही राखी सिंह की तरफ से एप्लीकेशन दी गई है। और जो पूरी साजिश है मेरे को इस केस से हटाने की, पर मैं आपके सामने बहुत इंपॉर्टेंट माध्यम से कहना चाहता हूं, हम हटे नहीं, हम डटे हुए हैं और केस के अंत तक डटे रहेंगे।
एप्लीकेशन सेम है, नहीं हटेंगे नहीं। हर
तो आपने एक्सपोजर किया क्या उस पर कुछ होता है ऐसा ऐसा कुछ?
देखिए, मैं यूपी सरकार से एनओसी लेके वो एनओसी कोर्ट के सामने सबमिट कर चुका हूं।
नहीं, कोई ऐसा कुछ नहीं, परमिटेड है।
15 जून को मुझे ऑलरेडी एनओसी दी जा चुकी है और अभय नाथ यादव को भी आज वो एनओसी दिखा दी है। शायद उन्हें इस एनओसी का संज्ञान नहीं था, वो भी उनको दिखा दी गई।
सर, आज कोर्ट में क्या कार्रवाई रही?
आज कोर्ट में कार्रवाई ये रही कि प्लेंटिफ साइड से दो ता पाँच की तरफ से, दो तीन चार पाँच की तरफ से बहस स्टार्ट हुई और उनकी बहस अभी कंटिन्यू चल रही है।
और उन्होंने आपके जो याचिका आपने दायर की है आज एक लेकर, उसके खिलाफ भी उन्होंने कहा है कि ये साजिश के तहत याचिका दाखिल की गई है विष्णु शंकर जैन के खिलाफ।
नहीं, ऐसा कोई, ऐसे, ऐसे कोई याचिका भी नहीं दाखिल की गई और ना उन्होंने ऐसा कुछ कहा है कि साजिश के तहत याचिका दाखिल की गई, बल्कि वो वकालतनामे पर कहा गया था कि वो एक, एक साइड से वकील है, दूसरे साइड से वकील नहीं हो सकते हैं। उसके लिए हमने कहा है कोर्ट से, कोर्ट उसको बाद में देखेगी।
आज आपके जो प्रतिवादी पक्ष थे उनके तरफ से क्या कोर्ट में दलीलें रखी गई।
वादी पक्ष की तरफ से दलीलें रखी गई, प्रतिवादी तो मैं खुद ही हूँ उसमें।
वादी पक्ष ने क्या क्या दलील
वादी पक्ष की तरफ से दलीलें रखी गई, जो कुछ हमने कहा था उनका उन्होंने खंडन किया है, बस यही है उसमें। अभी तो रेगुलर रेगुलर करते रहेंगे।
मामले में क्या होगा आगे?
कल भी इसी मामले में वो जो भी उनके पास लॉ वगैरह होगा उसको कल डिफाइन करेंगे और आगे करेंगे। अभी तो आज कुछ डिफाइन किया है, कुछ बचा हुआ है वो कल डिफाइन करेंगे।
तो जो कुछ प्रतिवादी पक्ष ने अपनी दलीलें रखी गई थी उसका आज खंडन हुआ है, ये कहा जा रहा है प्रतिवादी पक्ष से। और इसके साथ ही वैष्णव शंकर जैन क्या कह रहे थे वो भी हमने आपको सुनवाया और हमारे साथ लगातार निशांत बने हुए हैं। एक बार फिर से निशांत का रुख करेंगे। निशांत, यहाँ पर वादी पक्ष की बाइट भी सुनी, क्या वादी पक्ष का कहना था, क्या प्रतिवादी पक्ष का कहना था, लेकिन एक चीज बड़ा अलग देखने को मिली, सुनने को मिली, जो वैष्णव शंकर जैन यहां पर कहते हुए नजर आए कि उनके खिलाफ यहां पर मुस्लिम पक्ष की तरफ से एक एप्लीकेशन दी गई है। इसके साथ ही उन्होंने एक चीज का और जिक्र किया कि मुझे इस केस से हटाने की कोशिश की जा रही, तमाम आरोप लगाए जा रहे हैं, लेकिन हम हटे नहीं, हम डटे हुए हैं। और इससे पहले जितेंद्र जी ने भी उनके ऊपर तमाम आरोप लगाए थे। क्या कहना है इस पर आपका?
बिल्कुल बिल्कुल सत्यम, देखिए जो बात कर ली जाए विष्णु शंकर जैन की या फिर उनके पिता की, तो सर्वोच्च न्यायालय के अधिवक्ता, एक वरिष्ठ अधिवक्ता और देश के जाने माने अधिवक्ताओं की सूची में उनका नाम आता है।
हम्म
चाहे अयोध्या की बात कर ली जाए या देश से जुड़े कई मामलों की बात कर ली जाए, तो उसमें उन्होंने बहुत दमखम के साथ अपनी बातों को रखा है और बड़े प्रतिष्ठित हैं।
हम्म हम्म
और इस मामले में जब से उनकी एंट्री हुई है, कहीं ना कहीं एक जो है हिंदू पक्ष का जो प्रभाव है वो काफी मजबूती से निखर कर आया है।
बिल्कुल। हम्म
और इसको लेकर जब जितेंद्र सिंह बिसेन ने जस्ता।
बिल्कुल निशांत, बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी।